हाईलो दोस्तों आप सभी को अपना चैनल सोर आप सिबिल सर्विसेज में स्वागत है आप सभी को आज की टौपिक होगा आप लोग के लिए करेंट ओफ फियर्स 13-8-2021 के लिए आज जो आपका टौपिक है यह है करेंट ओफ फियर्स आपका टौपिक current of years topic 13-8-2021 के लिए जिसमें आपको यह SSC, railway, bank and all competitive exam के लिए आपको यह topic है current of years इससे question पूछे जाते हैं तो हमारे जो भी new viewer है जो अभी तक इस channel को subscribe नहीं किये होंगे प्लीज इस channel को subscribe कर लेंगे ताकि इस channel का आपको फायदा मिलेगा और जो पहली वीडियो जो होगा उसकी notification आप तक जाएगी तो चलिए दोस्त आज start कर रहे हैं हम लोग current of years questions 10 questions जो सभी exams के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण question है आपके 10 questions 10 questions को सुनेंगे समझेंगे हम पर तेक दिन इस channel के माध्यम से आपको 10 questions अपलोड करते हैं आप लोग से एक सहयोग हमें चाहिए कि आप इस channel को ज्यादा से ज्यादा लोगों के बीच सेयर कीजिए ज्यादा से ज्यादा students के बीच सेयर कीजिए ग्रूप में सेयर कीजिए ताकि इसकी फायदा तो सब लोग को मिलेगा और साथ में यहां काम अगर आप मेरे लिए करते हैं तो मेरे लिए भी यहां एक बहुत बरी सहयोग आप लोग मतलब मेरे लिए भी एक बहुत बड़ी बात है कि अगर इस तरह की काम अगर आप लोग कर देते हैं मेरे लिए तो यह मेरे लिए बहुत बड़ी सहयोग हो जाएगी आप लोग के द्वारा तो चलिए हम लोग कोशन करते हैं start first question आपका जो होगा उस first question को देखते हैं first question है आपका ध्यान दिजे first question है कि परधान मंत्री नरेंदर मोधी आज गुजरात में किस सम्मीत सम्मीत को सम्बोधित करेंगे तो है आपका इन्वेश्टर सम्मीत 2021 परधान मंत्री नरेंदर मोधी आज गुजरात के किस सम्मीत को सम्बोधित करेंगे तो है आपके इन्वेश्टर सम्मीत 2021 second question है आपका केंद्रिय मंत्री अनुराग ठाकूर ने किस योजना का सुबारंव किया है तो है फीड इन्डिया फ्रीडम रन 2.0 फीड इन्डिया फ्रीडम रन 2.0 को सुबारंव करेंगे question नंबर तीन देखिए question नंबर तीन है आपका कि आंद्र परधेश के मुख मंत्री जगन मोहन रेड़ी आज किस अवार्ड को पेश करेंगे वह अवार्ड का नम है Y.A.S.R. Lifetime Achievement Award Lifetime Achievement Award को आंद्र परधेश के मुख मंत्री है जगन मोहन रेड़ी आज इस अवार्ड को पेश करेंगे ध्यान दीजिएगा आपसे ऐसे भी question पूछा जागा कि बरतमान में आंद्र परधेश के मुख मंत्री कौन है तो जगन मोहन रेड़ी है question number 4 देखिए question number 4 है पुल मावा पुल बामा हमले की जाच को उसके अंजाम तक पहुँचाने वाले एन आई के S.S.P. राकेस भलवार भलवाल को गरी मंत्राले किस आवार्ड से सम्मानित किया है वह है उत्करिष्टा पूरुसकार से उन्हें सम्मानित किया गया किस पुरुसकार से तो उत कृष्टा पूरुसकार से सम्मानित किया गया है अब है आपका केंद्रिय कैमिनेट ने ग्रीस अचीव आजय भला को कितने वर्स का सेवा विस्तार दिया है वह है एक वर्स का सेवा विस्तार दिया है कितने वर्स का तो एक वर्स का अब हम question 6 देखते हैं question number 6 है England का कौन सा baller test cricket में 35,000 गेंद ठेकने वाले दुनिया के पहले तेज गेंदवाज overall 4 यानि 4 बॉलर बन गया है वह है James Adderson James Adderson है कौन है James Adderson question number 7 देखिए जल्दी से आप लोग चैनल को सब्सक्राइब लाइक सेर करते चलिएगा ताकि इसकी फैदा सभी लोग को मिल सके question number 7 है कि air India की किस पाइलट को संजुक्त राष्ट में महिला प्रवक्ता के रूप में न्यूप किया गया है वह है आपका captain captain जोया अगरवाल को captain जोया अगरवाल को question number 8 देखिए question number 8 है आपका कि देश में पिछले 24 घंटों में कुरोना के कितने नए मामले सामने आए हैं तो है 4120 मामला नए आए है 24 घंटे में और यहां इसमें से 585 लोगों की मौते हुई है तो चले question number 9 देखिए question number 9 है आपका ध्यान दिजिए दुनिया भर में आज के दिन 13 अगस्त को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है यह है world organ donation day world organ donation day को मनाया जाता है दुनिया भर में 13 अगस्त 13 अगस्त परतेख साल के 13 अगस्त को world organ donation day मनाया जाता है question number इस वीडियो का question number आपका 10 question number है 10 question number को आप अच्छे से सुनेंगे समझेंगे याद करेंगे 10 number question मद परदेश के किस सहर को भारत का पहला water plus सहर घोसित किया गया है वह है आपका indoor किसको घोसित किया गया है तो इन दौर को घोसित किया गया है तो इस तरह से आपको 10 question समाथ हुआ इस वीडियो में इसी तरह के 10 question पर तेक दिन इस और आप सिविल सर्विसेट चाइनल के मद्हम से upload किया जा रहा है साथ ही साथ आपका live class भी प्रारम कर दिया गया है जो विद्यार्थी इस बार SSC GD के लिए प्रिप्यर है वह विद्यार्थी टाइम आठ बजे जोईन कर लेंगे इस चैनल को और वहां आठ से नौ बज तक आपका live class चलता है और live class में आपको जी एस question को discuss किया जाता है तो आज तक कितना ही फिर मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद